आज हम लोग डिसकस करेंगे उनिट नमबर 42 इस टॉपिक में बेसिकली हम लोग कवर करेंगे तमाम नेगेटिव फॉर्म्स को के नेगेटिव फॉर्म्स की मदद से हम लोग किस तरीके से सेन्टेंस बना सकते हैं चीक है ? तो वीडियो स्टाट करने से पहले सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक करते हैं सबसक्राइब कर दे हैं और बैल अ grateful फॉर今天 यह आने वेली वीडियो से आपको मिलते रहें इन तमाम helping verbs के अमलुक negative sentences बनाएंगे जैसे के am not, is not, are not, was not, were not इनके साथ साथ contraction भी मौझूद है के was not, wasn't, were not, weren't, have not, haven't, has not, hasn't, will not, want, cannot, can't, could not, couldn't, must not, mustn't, should not, shouldn't, would not, wouldn't ठीक है तो चलते हैं एक्जम्पल की तरफ I'm not tired, मैं थकवा नहीं हूँ It isn't, या It's not running आप ये भी बोल सकते हैं, It isn't running, आप ये भी कह सकते हैं, It's not running, चीक है नीचे है, They aren't, और They, और They're not here आप ये भी कह सकते हैं, They aren't here, आप ये भी कह सकते हैं, They're not here, चीक है Next, Julian wasn't hungry, Julian hungry नहीं थी, The shops weren't open Shops खुली भी नहीं थी, I haven't finished my work, मैंने अभी तक अपना काम नहीं किया Sue hasn't got a car, Sue के पास car नहीं है We won't be here tomorrow, हम लोग कल यहाँ पर नहीं होंगे इसमें basically आप लोग देख रहे हैं कि negative sentences किस तरीके से बना सकते हैं Different topics के साथ George can't drive, George drive नहीं कर सकता I couldn't slip last night मैं कर रात नहीं सो सका था I mustn't forget to phone and मुझे and को phone करना नहीं भूलना चाहिए था You shouldn't work so hard आपको सक्त मैनत नहीं करनी चाहिए थी I wouldn't like to be an actor मैं actor बनना पसंद नहीं करूंगा मतलब यह के present simple के negative sentences किस तरीके से बनाएंगे यह सीखेंगे और past simple के negative sentences बनाएंगे और यह सीखेंगे present simple negative में basically I, we, you, they के बाद do not आता है, don't आता है ठीक है negative sentence में और he, she, it के फौरण बार does not आता है क्योंकि third person singular होते है उसके बाद based form of the word बाजाती है work, live, go, etc past simple में यह होता है I, we, you, they, he, she, it सब के साथ did not आएगा ठीक है उसके बाद based form of the word बाजाएगी work, live, go, etc ठीक है चलते है positive हम लोग sentences किस तरीके से बनाएंगे और negative कैसे बनाएंगे पहले देखते है present simple को present simple में I want to go out मैं बाहर जाना चाहता हूं इसका negative कैसे होगा I don't want to go out मैं बाहर जाना नहीं चाहता they work hard वो सख्त मैनत करते हैं इसका negative कैसे बनाएंगे they don't work hard वो लोग सख्त मैनत नहीं करते हैं Liz plays the guitar Liz guitar बजाती है ठीक है third person singular के साथ SES का अज़ाफ होता तब ही place हमने यहां पे बोलाए Liz doesn't play the guitar Liz guitar नहीं बजाती है My father likes his job मेरे father अपनी job पसंद करते हैं My father doesn't like his job मेरे father अपनी job पसंद नहीं करते हैं यह होगा हमारे prison simple के positive और negative sentences अब आज जो हम लोग देखते हैं के past simple में हम लोग positive और negative sentences किस तरीके से बना सकते हैं I got up early this morning मैं आज सुबह जल्दी उठा था अब हम यह किस तरीके से बोलेंगे मैं आज सुबह जल्दी नहीं उठा था I did not मतलब I didn't get up early this morning मैं आज सुबह जल्दी नहीं उठा था They worked hard yesterday उन्होंने सक्त मैनत की थी कल They didn't work hard yesterday उन्होंने कल सक्त मैनत नहीं की थी आप डिडिंट भी बोल सकते हैं और डिंट भी बोल सकते हैं We played tennis हमने tennis खेला था We didn't play tennis हमने tennis नहीं खेला था Did not आ जाएगा Already a second form है के बाद हम लोग Based of the verb इस्तमाल करेंगे जैसे के play प्लेट को हम लोग क्या बोल देंगे Play कहा देंगे ठीक है Dine had a bad Dine क्या नहीं थी Dine didn't have a bad Dine नहीं नहीं थी अब आज़ें Don't Don't इस्तमाल imperative में भी होता है imperative sentences में Don't भी इस्तमाल होता है जैसे के Look हम लोग बोलते हैं देखो जब इसका हम imperative बनाएंगे negative में तो हम क्या बोलेंगे Don't look नहीं देखो Wait for me मेरे इंतिजार करो Don't wait for me मेरे इंतिजार मत करो Sometimes do is the main word कभी कबर do क्या main word बोता है जैसे के हम लोग बोलते है Don't do, doesn't do, didn't do ठीक है इसको हम sentences में कैसे मनेंगे Do something कुछ करो इसका negative कैसे होगा Don't do anything कुछ भी मत करो Don't क्या हो गया हमारा helping work और do क्या हो गया Main work ठीक है Sue does a lot at weekends Sue weekend में बहुत काम करती है Sue doesn't do much at weekends Sue weekends में बहुत काम नहीं करती I did what you said मैंने वही किया जो आपने कहा था I didn't do what you said तो देखा आप लोगो ने कि आप लोग डिफरेंट किसम के negative sentences किस तरीके से बना सकते है I hope कि यह topic आपको अच्छे से समझ में आया होगा अगर अच्छे से समझ में आया होगा अगर अच्छे समझ में आया है